ओम शांति। अब हम करेंगे रिकॉर्डिंग आज के तेरह जून की श्री वरदान की, जहाँ परमपिता परमात्मा चाहते हैं कि हम संपूर्ण वैष्णव वैष्णव बन जाएँ। अब आपने सुना होगा वैष्णव मतलब क्या, कई जगह पर आपने रास्ते में जाते हुए ढाबे देखे होंगे, वैष्णव ढाबा। तो वैष्णव वहाँ पे देखा जाए तो लहसुन प्याज नहीं डालते खाने में। तो लहसुन प्याज डालना नहीं डालना वो तो तपस्या के लिए और शरीर की प्योरिटी के लिए हो गया, लेकिन यहाँ पर वैष्णव परमात्मा और कुछ भी कह रहे हैं। तो देखें इस मन और बुद्धि की पवित्रता से हम कैसे वैष्णव बने। परमात्मा कहते हैं मन बुद्धि से किसी भी बुराई को टच ना करने वाले संपूर्ण वैष्णव व सफल तपस्वी भव। किसी भी बुराई को टच ना करने वाले संकल्पों से, थॉट्स भी आपके नेगेटिव इम्प्योर थॉट्स ना करें, उसको कहते हैं वैष्णव। तो पवित्रता की पर्सनालिटी व रॉयल्टी वाले, जिसके अंदर प्योरिटी है औरों के प्रति, स्व के प्रति, और जिसके अंदर रॉयल्टी है, हाव भाव, उठना बैठना, बोलना, कर्म करना बिल्कुल प्योर है, वाले मन बुद्धि से किसी भी बुराई को टच नहीं कर सकते, क्योंकि उनको पता है कि उनकी शांति, मन की शांति सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। चाहे कोई उनके ऊपर कुछ गलत इल्ज़ाम भी लगाते, इल्ज़ाम लगाकर भी गाली करे, उनको बुरा भला कहे, लेकिन फिर भी उनके मन में उनको पता है कि उसने एक सेकंड भी अगर किसी के बारे में गलत सोच लिया तो उनकी प्योरिटी ऑफ माइंड ख़त्म और उनकी शांति भंग हो जाएगी, चाहे जो भी सिचुएशन आ जाए। जैसे ब्राह्मण जीवन में शारीरिक आकर्षण व शारीरिक टचिंग अपवित्रता है, तो ब्राह्मण जीवन मतलब कि ब्रह्मचर्य हो या ब्रह्म को फॉलो कर रहे हैं, तो उसमें हम कहते हैं कि आप काम वासना से दूर रहें, किसी के बारे में अश्लील सोचना या किसी के बारे में उनको छूने स्पर्श करने का सोचना भी अपवित्रता है। अश्लील संकल्प से ही मन बुद्धि बिल्कुल ही मलिच और दुखी हो जाती है और अपवित्र हो जाती है और अशांत हो जाती है। उसके बाद में काम वासना के बाद में उसके अंदर अहंकार, ईर्ष्या, घृणा, नफरत ऑटोमेटिकली आ जाता है, कुछ करना नहीं पड़ता है, क्रोध भी ऑटोमेटिकली आ जाता है। तो परमात्मा कहते हैं जैसे ब्राह्मण जीवन में शारीरिक आकर्षण व श-, व शारीरिक टचिंग अपवित्रता है, ऐसे मन बुद्धि से किसी विकार के संकल्प मात्र की आकर्षण, मतलब कि संकल्प में आपके मन में किसी व्यक्ति के प्रति, चाहे किसी देश के प्रति, किसी व्यक्ति के प्रति, किसी प्रांत के प्रति, किसी धर्म के प्रति अगर अपवित्र संकल्प हैं तो आप अपवित्र बन गए और आपके अंदर वैष्णवपन नहीं आया और आपकी शांति उसी सेकंड भंग हो गई।
तो परमात्मा कैसे हैं? टचिंग अपवित्र है, ऐसे मन बुद्धि से किसी विकार के संकल्प मात्र भी आकर्षण व टचिंग अपवित्र है तो किसी भी बुराई को संकल्प में भी टच ना करना। कोई बुराई उसमें ईर्ष्या हो सकती है, घृणा हो सकती है, नफरत हो सकती है, आलस अलबेलापन हो सकता है, औरों के अंदर बुराइयाँ देखने की आदत हो सकती है, किसी के बारे में बुरा बोलने की आदत हो सकती है, सारी आदतें बुराइयाँ जो हैं वो अपवित्रता है। और जहाँ प्योरिटी नहीं है वहाँ सुख और शांति नहीं, चाहे आप जितना भी धन कमा लें, चाहे आप जितना भी सुख के साधन बटोरे, लेकिन अगर प्योरिटी नहीं है तो सुख शांति का नाम और निशान आपके घर में नहीं होगा। घर में तो छोड़िए, मन रूपी घर में नहीं होगा पहले। फिर परमात्मा कहते हैं यही संपूर्ण वैष्णव वह सफल तपस्वी की निशानी। सिर्फ लहसुन प्याज छोड़ देना वैष्णव नहीं हो गए, लेकिन पवित्रता मन बुद्धि की, ये है संकल्पों की प्योरिटी की निशानी। ये निशानी परमात्मा चाहते हैं हमारे अंदर हो। कैसे करें इसको, कैसे लाएं अपने अंदर ये प्योरिटी, कैसे हम सच्चे वैष्णव बने, इसके लिए परमपिता परमात्मा का ईश्वरीय ज्ञान सात दिन का ब्रह्मा कुमारी इसमें के करिए। इसी के साथ ओम शांति।